अंकार उशी को होता है जिसे बिना मेहनत के सब कुछ वही आता है मेहनत से सुख प्राप्त करने वाला व्यक्ति दूसरों की मेहनत का भी सम्मान करता है सरीर से सुन्दर होने वाले लोग आपको केवल कुछ पलखुशी दे सकते हैं लेकिन दिल से सुन्दर होने वारे लोग आपको जिंदगी भर्षुख देते हैं प्रेम से भड़ी हुई आंके, स्रद्धा से जुका हुआ सीर, सहयोग करते हुए हाथ और सत्ति से जुरी हुई जीव, इस्वर को सबसे ज्यादा पसंद है जैसे वन की अगनी, चंदन की लकडी को भी जला देती है वैसे ही दुष्ट व्यक्ति किसी का भी अहिद कर सकते हैं कामयाबी तक जाने वाले रास्ते सीधे नहीं होते लेकिन कामयाबी मिलने के बाद सभी रास्ते सीधे हो जाते हैं सपने और लक्ष में एक ही अंतर है सपने के लिए बिना महनत के नींद चाहिए और लक्ष के लिए बिना नींद के महनत यदि आप प्रियास करने के बाद भी और सफ़ड हो जाएं तो भी उस व्यक्ति से हर हाल में बहतर होंगे जिसको बिना किसी प्रयास के सफलता मिल गई हो जीवन में तीन मंत्र हमेशा याद रखे अनन्द में वचन मत दीजिए प्रोध में उत्तर मत दीजिए दुख में निर्ने मत लेजिए सबसे बड़ा गुरू मंत्र अपने राज दूसरे को मत बताए ये आपको बरबाद कर देंगे जैसे एक बचरा हजारों कायों के जुंड में अपनी मा को ढूंड लेता है उसी प्रकार इंसान के अच्छे और बुरे कर्म से भी ढूंड लेता है अगर जीवन में कोई बड़ा कदम लेने जा रहे हो तो ये ध्यान रखना कि आपका अगला कदम पिछले से बहतरीन हो कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश मत करना क्योंकि जिसे तुम पर विश्वास है उसे जरूरत नहीं और जिसे तुम पर विश्वास नहीं वो मानेगा नहीं जुको केवल उतना ही जितना सही हो बेवजह जुकना केवल दूसरों के अहम को बढ़ावा देता है कोई अगर आपके अच्छे काड़िये पर संदेह करता है तो करने देना क्योंकि सक सदा सोने की सुद्धता पर किया जाता है कोईले की कारिक पर नहीं कामयाब होने के लिए अच्छे मित्रों की जरूरत होती है पर ज्यादा कामयाब होने के लिए अच्छे सत्रों की अवसकता होती है अच्छे समय से ज्यादा अच्छे इंसान के साथ रिस्ता रखो क्योंकि अच्छा इंसान अच्छा समय ला सकता है पर अच्छा समय अच्छा इंसान नहीं ला सकता है भूखा पेट, खाली जेब और जूटा प्रेम इंसान को जीवन में बहुत कुछ सिखा जाता है हमीर के घर पर बैटा कववा भी सब को मोर लगता है और गरीब का भूखा बच्चा भी सब को चोर लगता है इंसान की अच्छाई पर सब खामोस रहते हैं चर्चा अगर उसकी बुड़ाई पर हो तो गुंगे भी बोल पड़ते हैं पढ़ाजे तब नहीं होती जब आप गिर जाते हैं पढ़ाजे तब होती है जब आप उठने से इनकार कर देते हैं जो ब्यक्ति आलसी होता है ऐसे ब्यक्ति का नो तो वर्तमान होता है और ना ही कोई भविश से होता है कोई भी ब्यक्ति उची अस्थान पर बैटकर उचा नहीं हो जाता बलकि हमेशा आपने गुनों से उचा होता है जो बुड़े वक्त में आपको आपकी कम्यां गिनाने लग जाए उससे ज़्यादा मतलबे इंसान कोई हो ही नहीं सकता अधिक सिधा होना भी अच्छा नहीं है सीधे ब्रिक्स पहले काट लिए जाते हैं और टेडे मेडे बचे रह जाते हैं बुद्धी से पैसा कमाया जा सक करता है परन्तु पैसे से बुद्धी नहीं हासिल की जा सकता है